अक्सर यह देखा जाता है कि टेंथ से संबंधित कुछ क्वेश्चंस जो होते हैं पूछे जाते हैं, ठीक है, बट कुछ जानकारी के अभाव में कुछ क्वेश्चन जो है टेंथ से संबंधित छूट जाते हैं। तो आइए आज के टॉपिक में, आज के वीडियो में बस इसी टॉपिक पर हम लोग चर्चा करेंगे कि कौन से ऐसे क्वेश्चंस जो होते हैं जो कि बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट होते हैं और हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में कुछ क्वेश्चंस इससे रिलेटेड होते हैं। तो आइए वॉच करते हैं, देखते हैं। स्वागत है फ्रेंड्स आपके अपने चैनल golden career classes में और मैं kumar Ambuj आज एक नए टॉपिक के साथ आप सबों के बीच उपस्थित हुआ हूं, जो कि आप देख रहे होंगे हेडिंग है द्विघात समीकरण, Quadratic equation. ठीक है, आइए हम लोग चलते हैं। देखिएगा फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख रहे होंगे मेन हेडिंग द्विघात समीकरण यानी Quadratic equations. सबसे पहले इस पर चर्चा करेंगे हम लोग कि द्विघात समीकरण आखिर होता क्या है। द्विघात समीकरण, ठीक है फ्रेंड्स, आप नाम से ही देख पा रहे होंगे कि द्विघात समीकरण यानी द्वि मतलब होता है दो और घात मतलब होता है पावर, ठीक है, यानी कि जिसके ऊपर कम से कम जो है पावर दो, यानी एक घात कितना होना चाहिए दो, यानी कि उससे ज्यादा, दो से ज्यादा कोई घात होना ही नहीं चाहिए, उसे हम क्या कहेंगे, द्विघात समीकरण। यानी कि अगर हम एग्जाम्पल में कहें तो ax² plus bx plus c बराबर 0, ठीक है, ये क्या हो जाता है, ये आपका द्विघात, चूंकि यहाँ पर घात कितना है दो है, ठीक है, तो इसे हम द्विघात समीकरण के रूप में कह सकते हैं। और फ्रेंड्स एक चीज मैं बता दूं कि जब तक हम बराबर के बाद कोई अंक या फिर जीरो का वैल्यू नहीं रखेंगे तब तक वह पूर्ण रूप से इक्वेशन समीकरण नहीं बन सकता। अगर मैं इसे अंक के रूप में लेकर चलूं, ठीक है, यानी कि इसको हम लिख सकते हैं x² minus 10x plus 24 बराबर 0, यानी कि यह किस रूप में है, तो यह आपका है द्विघात समीकरण के रूप में। अगर आपसे पूछ दिया जाए कि निम्न में से यह कौन सा है, द्विघाती, त्रिघाती, ठीक है, एक घातीय पद, ठीक है, तो आप यहाँ पर फोकस कीजिएगा कि द्विघात समीकरण का फॉर्मूला, सॉरी द्विघात समीकरण का डेफिनेशन क्या होती है कि वैसा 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 प्रश्न जिस पर कम से कम दो घात हो, उससे ज्यादा न हो। तो देख सकते हैं कि यहाँ पर कितना है, पावर 2, ठीक है, तो इसे हम क्या कहेंगे कि यह कौन सा है, यह द्विघात समीकरण के रूप में है, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये हुआ आपका द्विघात समीकरण का फंडा, ठीक है। अब चलते हैं कि आगे चलते हैं कि इसमें और से कौन से क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। तो द्विघात समीकरण में दो मूल होते हैं फ्रेंड्स, याद रखिएगा, द्विघात समीकरण में जनरली दो मूल होते हैं और दोनों मूल कौन कौन होते हैं ध्यान दीजिएगा।
अगर आपको प्रश्न में कहे x का मान निकालने के लिए, ठीक है, अगर आपको प्रश्न में कहे x का मान निकालने के लिए, यानी कि आपका दे दिया कि ax square plus bx plus c बराबर 0, ठीक है, तो यहां से अगर कहते x का मान निकालने के लिए तो x बराबर क्या होता है फ्रेंड्स, ध्यान दीजिएगा, x बराबर एक छोटा सा फॉर्मूला होता है कि minus b plus minus root under d बटा 2a, क्या होता है 2a, ठीक है, ये छोटा सा फॉर्मूला होता है x का मान निकालने के लिए, ठीक है। अब यहां से x के मान के अनुसार दो वैल्यू निकलते हैं, कौन कौन, तो एक इसी के सापेक्ष एक निकलता है अल्फा और इसी के सापेक्ष एक निकलता है बीटा, ठीक है। तो हम लोग पहले अल्फा के बारे में जानेंगे कि आखिर अल्फा क्या होता है, यानी कि ये मूल होते हैं, ठीक है। तो अब देखिएगा, तो अल्फा में हम पॉजिटिव लेते हैं और बीटा में हम माइनस लेते हैं, बाकी जस का तस हो जाता है। अब देखिएगा, तो अल्फा बराबर एक यहां से फॉर्मूला निकल के आ जाएगा कि minus b plus positive, alpha में हमेशा पॉजिटिव, और रूट अंडर डी बटा 2a, और बीटा में हो जाएगा माइनस बी और फिर था माइनस तो माइनस, ठीक है, रूट डी बटा 2a, ठीक है। तो एक दो फॉर्मूला यहां से निकल के आ गया फ्रेंड्स, एक अल्फा का और एक बीटा का, ठीक है। अब आप लोग देख रहे होंगे कि यहाँ d, root d है, तो यानी d क्या होता है, तो आइए हम लोग चर्चा करते हैं कि आखिर d होता है। अब देखिए फ्रेंड्स, हम लोग चर्चा करेंगे d पर कि आखिर d होता क्या है। तो द्विघात समीकरण में जनरली जो d होता है उसको हम क्या कहते हैं, डिस्क्रिमिनेट, ठीक है, क्या कहते हैं, डिस्क्रिमिनेट। अर्थात अगर हिंदी में बात की जाए तो इसे हम कहेंगे विवेचक, क्या कहेंगे, विवेचक। और इसे हम बड़ी डी के द्वारा सूचित करते हैं, किसके द्वारा, बड़ी डी के द्वारा सूचित करते हैं, ठीक है। और डी बराबर एक छोटा सा फॉर्मूला होता है फ्रेंड्स आपका, ध्यान दीजिएगा, डी बराबर यानी विवेचक बराबर, ठीक है, b square minus 4ac, क्या होता है, b square minus 4ac, ठीक है। D बराबर क्या होता है, b square minus 4ac। अब इसके सापेक्ष में एक चीज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि कहां मूल क्या होगा और कहां मूल क्या नहीं होगा, ठीक है। तो देखिएगा फ्रेंड्स, चलते हैं आगे कि d के सापेक्ष में क्या क्या होता है। तो d के सापेक्ष में आपका तीन रीजन होता है, ठीक है। D के सापेक्ष में आपका तीन रीजन होता है और तीनों रीजन कौन कौन से होते हैं, देखिए आइए देखते हैं, ठीक है। अगर b square minus 4ac 0 से, देखिए ये आपका ग्रेटर देन होता है, यानी कि 0 से बड़ा, जिधर पेट फटा रहेगा वह बड़ा होगा और जिधर पेट फटा नहीं रहेगा वह छोटा होगा, याद रखिएगा ठेठ भाषा में। तो b square minus 4ac बराबर ग्रेटर देन 0 है, कहने का मतलब कि b² minus 4ac अगर 0 से बड़ा हो तो मूल क्या होगा, धनात्मक और असमान होगा। मूल क्या होगा, धनात्मक और असमान। कहने का मतलब कि 0 से बड़ा यानी कि 1 2 3 4 जो भी रहे, ठीक है, तो अगर उस स्थिति में आ जाए, ठीक है, तो क्या होगा, धनात्मक और असमान। अगर b² minus 4ac बराबर 0 हो जाए यानी कि दोनों बराबर हो जाए, ठीक है, तो क्या होगा, मूल धनात्मक भी होगा और समान भी होगा, यानी पॉजिटिव भी होगा और समान भी होगा, ठीक है। और अगर b² minus 4ac less than 0 यानी कि ये जो है 0 से छोटा हो जाए, यानी कि 0 से छोटा यानी माइनस में जाएगा, हो जाए, तो मूल क्या होगा, अवास्तविक होगा, ठीक है फ्रेंड्स, मूल क्या होगा, अवास्तविक होगा, ठीक है। तो आइए चर्चा करते हैं और आगे की और किस टाइप से इसमें कुछ फंडे होते हैं, फॉर्मूले होते हैं। तो फ्रेंड्स अगला है कि द्विघात समीकरण के मूलों का योग तथा गुणनफल, ठीक है। अब देखिएगा मूलों का योग तथा गुणनफल होता क्या है, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा कि अगर कोई समीकरण ax² plus bx plus c बराबर 0, ठीक है, अगर कोई समीकरण ax² plus bx plus c बराबर 0 के रूप में हो तो इससे दो मूल निकलते हैं। इससे कितने मूल निकलते हैं, दो मूल। मूल होते हैं एक अल्फा और एक होता है आपका बीटा, ठीक है। दो मूल होते हैं, एक अल्फा होता है और एक बीटा। तो अब इसमें क्या होते हैं कि मूलों का योग और मूलों का गुणनफल। अब देखिएगा तो यहाँ से दो क्वेश्चंस, यहाँ पे से दो फॉर्मूले निकल कर आते हैं, ध्यान दीजिएगा कि मूलों का योग क्या होता है, मूलों का योग। तो मूलों का योग यानी कि दो मूल है, एक अल्फा है और एक बीटा है, यानी कि इसको हम अल्फा प्लस बीटा लिख सकते हैं, मूलों का योग, ठीक है। तो मूलों का योग बराबर होता है माइनस बी बट्टा ए। क्या होता है, माइनस बी बट्टा ए, ठीक है फ्रेंड्स। और आगे चलते हैं मूलों का गुणनफल। एक होता है आपका मूलों का गुणनफल। तो मूलों का गुणनफल यानी कि दो मूल है अल्फा और बीटा, यानी कि अल्फा गुना बीटा लिख सकते हैं। तो इसका होता है c बट्टा ए, ठीक है। इसका क्या होता है, c बट्टा ए। याद रखिएगा मूलों का योग बराबर अल्फा प्लस बीटा बराबर माइनस बी बटा ए और मूलों का गुणनफल यानी अल्फा गुने बीटा बराबर c बटा ए। अब चलते हैं कि द्विघात समीकरण का फॉर्मूला क्या होता है, उसको आप लोग आइए उसको देख लेते हैं, ठीक है। अब देखिएगा फ्रेंड्स, ज्ञात समीकरणों से द्विघात समीकरण, सॉरी ज्ञात मूलों से द्विघात समीकरण बनाना। अब कैसे बनाया जाता है देखिएगा ध्यान से कि अगर आपको पता रहेगा कि आपके पास दो मूल है, एक अल्फा है और एक बीटा, ठीक है, आपके पास दो मूल दिया हुआ है अल्फा और बीटा, तब इससे एक द्विघात समीकरण का फॉर्मूला बनता है। देखिए क्या होता है कि लिखेंगे कि द्विघात समीकरण बराबर द्विघात समीकरण बराबर, ठीक है। अब देखिएगा क्या फॉर्मूला होता है, x square minus मूलों का योग, मूलों का योग, ठीक है, x square minus मूलों का योग इंटू x, ठीक है, प्लस मूलों का गुणनफल, मूलों का गुणनफल, ठीक है, मूलों का गुणनफल बराबर 0, ठीक है। यह एक समीकरण आपका बन जाता है, ठीक है। द्विघात समीकरण का एक फॉर्मूला है कि x square minus मूलों का योग इंटू एक्स प्लस मूलों का गुणनफल बराबर 0। अगर इसको हम लोग आते हैं अल्फाबेट में तो इसको हम लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर माइनस मूलों का योग, मूलों का योग होता है अल्फा, देखिए दो मूल है ना, एक अल्फा है और एक बीटा है, तो आप इसको लिख सकते हैं कि alpha plus beta into x plus मूलों का गुणनफल यानी कि अल्फा गुना बीटा बराबर 0। तो यहां से एक समीकरण ये वाला निकल गया, ठीक है। तो ये आपका होता है द्विघात समीकरण निकालने का फॉर्मूला, ठीक है। तो अब आइए चलते हैं, यही थोड़ा सा छोटा सा आपका जो है द्विघात समीकरण का कुछ प्रमुख इंपॉर्टेंट फॉर्मूला थे। अब आते हैं इससे संबंधित कुछ क्वेश्चंस पे कि किस टाइप के क्वेश्चंस मेन एग्जाम में पूछते हैं। आइए देखते हैं। सामने एक क्वेश्चन है कि समीकरण x square minus 2x minus 35 बराबर 0 में x का मान बताएं। अब देखिए कैसे इसको बनाते हैं। तो इसको बनाने के लिए फ्रेंड सबसे पहले इसको मानना पड़ेगा, यानी कि a, इसको मानना पड़ेगा b और इसको मानना पड़ेगा c। अब आइए देखते हैं कैसे इसको मानते हैं। तो कोई भी आपका जो है अल्फाबेट के पहले जो कोई अंक नहीं रहते इसको एक छिपा रहता है, तो यानी a बराबर कितना मान हो गया 1। अब देखिए इसके पहले कौन है, -2 है, ठीक है, तो b बराबर कितना हो जाएगा -2। फिर यहाँ पर कुछ नहीं है तो c कितना हो जाएगा -35, ठीक है, यानी c बराबर हो जाएगा -35, ठीक है, यानी a b c का मान यहाँ से निकल गया। अब हमने आपको एक फॉर्मूला बताया होगा कि x बराबर निकालने का, कि x बराबर क्या था कि minus b plus minus root under d, और d बराबर क्या होता है विवेचक बराबर फॉर्मूला हमने बता रखा है कि b square minus 4ac। तो यहाँ डायरेक्ट रख दीजिए कि b square minus 4ac, अब बटा कितना रख देंगे 2a। अब देखिएगा इसको हल करेंगे तो x बराबर माइनस b, तो माइनस तो माइनस है, b का मान कितना है -2, तो फिर यहाँ -2 कर देंगे, फिर एक बार प्लस माइनस रखेंगे और root under b square minus 4ac, अब b कितना है -2, तो -2 स्क्वायर माइनस 4a, a का मान कितना है 1 और c का मान कितना है -35, तो माइनस कितना कर देंगे 35, ठीक है, बटा 2a, तो 2a, तो 2 a का मान है 1, 1 कर दिए। अब यहाँ से x का मान निकालेंगे तो x बराबर माइनस माइनस प्लस यानी 2 हो जाएगा, प्लस माइनस रूट अंडर। अब देखिएगा -2 का स्क्वायर करेंगे तो 2 दूना 4, जो कि माइनस माइनस प्लस हो जाता है। अब देखिए माइनस माइनस प्लस और 35 चौका कितना हो जाएगा, तो 5 चौका 20 की 0 2 और 4 3 12 2 14 यानी 140, ठीक है, बट्टा 2। अब देखिएगा यहाँ से x का मान आपका निकल जाएगा कि 2 प्लस माइनस रूट अंडर कितना हो जाएगा 140 4 144 बटा कितना हो जाएगा 2, ठीक है। अब देखिएगा ध्यान से कि यहाँ पर जो है x है, तो यहाँ से हमने बताया था ना कि दो मान निकलता है अल्फा और बीटा का, तो यहाँ से हम अल्फा निकाल लेंगे एक बार, तो अल्फा के लिए तो प्लस ले लेंगे, तो लिखेंगे कि अल्फा बराबर 2 प्लस 144 का वर्गमूल होता है 12, तो यहाँ लिखेंगे 12 अब बटा कितना 2, ठीक है। तो देखिएगा तो अब यहाँ जोड़ देंगे हम, ठीक है, यहाँ हम क्या करेंगे जोड़ देंगे, ये पूरा है जोड़ देंगे तो 12 2 कितना हो जाएगा 14 बटा कितना हो जाएगा 2, काट देंगे तो कितना हो जाएगा 7, यानी अल्फा का मान कितना आ गया 7। अब यहाँ से बीटा चलेंगे तो बीटा बराबर लिखेंगे, तो देखिएगा ये भी है 2, तो 2 एक बार लिखेंगे माइनस, तो यहाँ माइनस लिखेंगे निगेटिव में, और फिर 144 है तो 144 का 12 अब बटा कितना 2, तो 12 में से 2 जाएगा तो -10, ठीक है, तो -10 बटा 2 कट जाएगा तो माइनस कितना हो जाएगा 5, यानी कि एक आंसर 7 हो गया, एक आंसर 5 हो गया, यानी कि x का मान आपका कितना हो गया एक 7 और एक -5, यही आपका क्या हो जाएगा आंसर, ठीक है। तो बस सिंपल रहता है दोस्त, बस इसी टाइप का आप निकाल लीजिएगा, आपका हो जाएगा, ठीक है। तो आप इसको स्क्रीनशॉट चाहे तो ले सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। अब आगे चलते हैं कि अगला क्वेश्चन किस टाइप का पूछता है, आइए देखते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स आपके सामने एक क्वेश्चन है कि समीकरण 2x² plus 7x minus 15 बराबर 0 में मूलों का योग अल्फा प्लस बीटा का मान क्या होगा। आइए देखते हैं। सबसे पहले हम चलेंगे चर्चा करेंगे इस पर, तो यहाँ से मानना पड़ेगा फ्रेंड्स a, यहाँ मानना पड़ेगा b और यहाँ मानना पड़ेगा आपका c। तो हमने जस्ट बताया था कि इसके पहले वाला मान रखते हैं तो a का मान कितना हो जाएगा 2, इसके पहले वाला है कितना 7, तो b बराबर हो जाएगा 7 और c हो जाएगा कितना -15। अब देखिए मूलों का योग यानी अल्फा प्लस बीटा बोल रहा है, तो हमने बताया था ना जनरल फॉर्मूला में कि मूलों का योग क्या होता है, यानी कि लिखेंगे हम लोग कि मूलों का योग यानी क्या होता है अल्फा प्लस बीटा बराबर क्या होता है माइनस बी बटा ए, ठीक है। तो यहाँ पर माइनस बी का मान है कितना 7, तो 7 ए कितना है 2, यानी कि कितना हो जाएगा माइनस 7 बटा 2, यही आपका क्या हो जाएगा फ्रेंड्स आंसर, ठीक है, है ना एकदम बिल्कुल सिंपल, ठीक है। तो बस इसी टाइप का दिमाग में रखिएगा, आराम से बन जाएगा, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर कि किस टाइप के क्वेश्चन आगे भी पूछता है। फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है समीकरण 3 - 17x plus 6x² बराबर 0 में मूलों का गुणनफल का मान क्या होगा। अब सबसे पहले इसको हम अरेंज कर देते हैं, एक जगह सजा देते हैं, ठीक है। अब देखिएगा कैसे, तो यहाँ पर हम पहले इसको लिखेंगे क्योंकि द्विघात समीकरण के टर्म में इसको लाना है ना, ठीक है। तो आइए लेते हैं, तो पहले लिखेंगे 6x², फिर इसके बाद इसको लिखेंगे तो ये तो माइनस में है तो माइनस लिखेंगे 17x, ठीक है, और ये प्लस में है तो प्लस 3 बराबर 0। देखिए अब अरेंज हो गया। अब यहाँ से आप ले लीजिए a, यहाँ से ले लीजिए b और यहाँ से ले लीजिए c, ठीक है। तो a का मान इसके पहले वाला यानी कि 6, इसके पहले वाला यानी कि माइनस 17, ठीक है, और c का मान हो जाएगा आपका कितना 3। ABC का मान निकल गया। फ्रेंड्स अब बोल रहा है कि मूलों का गुणनफल बताओ, ठीक है। तो यहाँ से हम लिखेंगे कि मूलों का गुणनफल, ध्यान दीजिएगा, लिखेंगे मूलों का गुणनफल, मूलों का गुणनफल यानी कि क्या होता है अल्फा गुना बीटा बराबर क्या होता है c बट्टा ए। तो c का मान कितना है आपका 3, तो यहाँ लिखेंगे 3 और a का मान कितना है 6, तो यहाँ लिखेंगे 6, काट देंगे यानी 1/2, यही आपका क्या हो जाएगा फ्रेंड्स आंसर, ठीक है। तो आइए चलते हैं आगे कि आगे किस टाइप के क्वेश्चन पूछता है। अगला क्वेश्चन है कि वह द्विघात समीकरण बताएं जिसके मूल क्रमशः 3 तथा -3 है। तो हमने जस्ट बताया था कि द्विघात समीकरण में दो मूल होते हैं जनरली अल्फा और बीटा, यानी कि आपका जो है अल्फा का मान और बीटा का मान आपका दिया हुआ है फ्रेंड्स। अल्फा कितना है 3 और बीटा है आपका -3। तो आप द्विघात समीकरण के फॉर्मूला पे चले जाएंगे। तो द्विघात समीकरण का फॉर्मूला क्या था आप लोगों को हमने जस्ट बताया था कि द्विघात समीकरण, ठीक है, क्या बताया था कि x square minus alpha plus beta x plus alpha गुना बीटा बराबर 0, यानी x square minus मूलों का योगफल x plus मूलों का गुणनफल बराबर 0। अब इसको तोड़ देंगे, स्क्वायर माइनस अल्फा, अब अल्फा की जगह कितना है 3, ठीक है, फिर यहाँ पर प्लस है और देखिए प्लस बीटा की जगह पर कितना है -3, ठीक है, इंटू एक्स प्लस, अब अल्फा इंटू बीटा, अल्फा की जगह पर है 3 और बीटा की जगह पर है -3 बराबर 0।
अब देखिएगा यहाँ से लिखेंगे कि x² minus, ठीक है, अब देखिए ये तो कट जाएगा, प्लस माइनस पूरा हट जाएगा, तो ये जब पूरा कट जाएगा तो ये पूरा कट जाएगा दोस्त, ठीक है, क्योंकि इसका चिन्ह ये होता है। अच्छा अब देखिए 3 3 9, यहाँ माइनस तो प्लस माइनस माइनस, ठीक है, और 3 3 कितना हो जाएगा 9 बराबर 0, ठीक है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा x² minus 9 बराबर 0। ये द्विघात समीकरण के कंडीशन में हो गया, ठीक है। तो यही अब देखिएगा द्विघात समीकरण यानी घात होना चाहिए दो, तो दो भी है, ठीक है, इक्वेशन भी बन रहा है, तो यही आपका क्या हो जाएगा आंसर, ठीक है। तो आइए चलते हैं आगे भी कि और किस प्रकार के क्वेश्चंस पूछते हैं। देखिएगा फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन है कि यदि द्विघात समीकरण px² minus 5x plus q बराबर 0 के मूलों के योगफल और गुणनफल दोनों ही 10 हो, यानी अल्फा प्लस बीटा और अल्फा इंटू बीटा दोनों क्या है 10 है, तो pq का मान बताना है। तो ध्यान दीजिएगा कि सबसे पहले जो आपका क्वेश्चन दे रखा है बस उससे लेकर चलना है। तो px² minus 5x plus q बराबर 0। अब इसमें abc का मान पहले निकाल लेंगे, तो a का मान कितना हो जाएगा, इसके पहले है कितना p, ठीक है, b का मान कितना हो जाएगा, b का मान -5 हो जाएगा, और c का मान कितना हो जाएगा, तो c का मान q हो जाएगा, ठीक है। अब आपको दे रखा था फ्रेंड्स कि मूलों का योगफल, योगफल होता है अल्फा प्लस बीटा, तो अल्फा प्लस बीटा का मान दिया हुआ है कितना 10, और अल्फा इंटू बीटा यानी कि इसका भी मान दिया हुआ है, गुणनफल का भी मान दिया हुआ है कितना 10। तो अब रख देंगे इसके फॉर्मूला पर कि अल्फा प्लस बीटा का फॉर्मूला क्या होता है माइनस बी बटा ए, और अल्फा इंटू बीटा का होता है सी बटा ए, तो इसी पर रख देंगे। तो चलिए रखते हैं। तो देखिएगा अब अल्फा प्लस बीटा यानी कि इसके जगह पर कितना लिखेंगे 10 बराबर माइनस बी, तो माइनस तो फॉर्मूला में ही है, और बी का मान कितना है आपका -5, तो यहाँ रखेंगे -5 अब बटा ए, ए कितना है आपका पी, तो यहाँ रख देंगे पी। तो देखिएगा माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ठीक है, और माइनस माइनस जब प्लस हो जाएगा तो यहाँ से हम काट सकते हैं 5 दूना 10, ठीक है। तो यहाँ हो जाएगा, इससे तिरछा तिरछी गुना करेंगे तो 2p बराबर हो जाएगा 1, इसलिए p बराबर क्या होगा 1, और ये कहाँ चल जाएगा गुना में, तो ये भाग में चल जाएगा, यानी कि 1/2, यानी कि p का मान यहाँ से निकल गया। अब हमको q का मान निकालना है, p तो निकल गया, तो q का मान निकालना है, तो देखिएगा फिर अल्फा इंटू बीटा पर रखेंगे, तो अल्फा इंटू बीटा का फॉर्मूला होता है c बटा ए, तो इसका मान 10 दे है तो 10 रखिए, ये 10 बराबर c, c कितना है q, तो यहाँ रखेंगे q अब बटा a, a कितना दिया है p। चलिए तो अब यहाँ से चल जाएंगे, तो देखिएगा अब p का मान तो 1/2 दिया हुआ है, तो हम रख देंगे, तो लिखेंगे कि 10 बराबर q बटा 2, ठीक है। अब ये 2 कहाँ चल जाएगा ऊपर, यानी कि 10 बराबर 2q बटा 1 कट जाएगा, 2 पचे 10, यानी कि q बराबर कितना 5, यही आपका क्या हो जाएगा आंसर। तो निकल गया ना, p का मान आपका हो गया 1/2 और q का मान हो गया 5, तो यही आपका क्या हो जाएगा आंसर। तो I hope दोस्त आप लोगों को समझ में आया होगा। अगर आप लोगों को समझ में आया तो प्लीज लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक अपने दोस्तों को शेयर करें, ठीक है। और मिलते हैं फिर अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। बने रहें आप लोग अपने प्यारे चैनल पे। Thank you, धन्यवाद।